बॉलिवर इंडरस्टिम गई फिल्में रिलीज होती है और सब भी अपना दम दिखा कर दर्श योकों का दिल जीतती है कुछ फिल्में फ्लॉप हो जाती है ते कुछ फिल्में ब्लॉक बस्टर हो जाती है वही अगर कुछ फिल्म 100 करूर रुपे भी कमा लेती है तो ऐसे में ये फिल्म ब्लॉक्बस्टर मानी जाती है तो दोस्तों आपको मैं पता दे कि ऐसे बॉलियूर के कुछ फिल्में हैं जिन्होंने 100 नहीं बल्कि 500 करूर रुपे कमा कर अपना रेकॉर्ड कायम किया है सबसे पहले बात करते फिल्म दंगल के बारे में आमे खान प्रोडक्शन के बैनना तले बनी फिल्म दंगल 2016 में रिलीज हुई थी ये भारत की सबसे हाइस फ्रॉसिंग बॉलियूर फिल्मों में टॉप पर है अगर इसके वर्लबर्ड कलेक्शन की बात करे तो इस फिल्म ने वर्लबर्ड कलेक्शन के मामले में दो हसाथ 24 करूर का कलेक्शन किया है ऐसे में दो हसाथ करूर की कमाई का आंक्रा पार करने के मामले में ये भारत की पहली हिंदी फिल्म है फिर बात करते बाहु बली टू दा कंक्लूजन के बारे में 200 साल 2017 में रुलीज हुई साउथ के मर्शू डारेक्ट एसे स्राजा मौली के फिल्म बाहु बली टू ने दर्शोकों का दिल जीता था दिल जीतने के साथ साथ ये फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर भी सारे रिकॉर्ड तोड दे थे वहले आपको बता दे कि दुनिया भर के लोगों ने इस फिल्म को काफी ज़दा प्यार दिया था इस फिल्म ने वॉल्ल वैट 1810 करोर का कलेक्शन किया है ऐसे में बॉलिवड के सेकंड हाइस्ट ग्रोसिंग मूवी है फिर दोस्वाथ करते फिल्म कीजिफ चैप्टर टू के बारे में साथ सुपसा ये फिल्म कीजिफ चैप्टर टू ने बॉक्स ओफिस पर अपना दबबा कायम रखा है ऐसे में इस फिल्म ने कई सारे रिकॉर्ड अपने नाम कर लिये थे इस फिल्म को दर्शेगों का पीश उमार प्यार भी मिला था इस फिल्म में रॉकी का किरदार निभाक का सौथ सुपसा यश ने अपनी अलग पहचान बनाई है वहीं दोस्टो बात करें इस फिल्म के वर्ल वाट कलेक्शन के बारे में तो इस फिल्म ने 1,211.53 करोड रुपे का कलेक्शन किया था ऐसे में highest crossing movie के list में ये तीसरे पायदान पर है वै दोस्टो बात करतें फिल्म ट्रिपल अर के बारे में साउथ सुपरस्टार जूनियर एंटी आर और रामचुरन के फिल्म RRR ने अपने अक्षिन और अपने कंटेंट से लोगों का दिल चीतने में कोई कसर नहीं छूड़ा है इस फिल्म में जूनियर एंटी आर और रामचुरन के अलावा बॉलिवुद सिर्पस्टा अजी दीवगन और अक्ट्रस आलिया भडवी एहम किरदार में नज़र आये थी इस फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म में वर्ल्ड वाइट 1,150 करोड की कमाई कर ये रिकॉर्ड अपने नाम किया है वह अब बात करते फिल्म बज्रंगी भाईजान के बारे में दो हसा पार्च में रिलीज वे सल्मान खान के फिल्म बज्जोंगी भाईजान ने हर किसी को इंप्रेस कर दिया था इस फिल्म में मुखे किरदार से लेकर बच्चों के किरदार तक दर्शकों ने बीशिमार प्यार दिया था बात करे गए इस फिल्म के कलेक्शन के बारे में तो इस फिल्म ने वर्ड वैल कलेक्शन के मामले में 969.06 करोड का कारोबार किया है और ऐसे में ये फिल्म बॉलिवड की हाइस ग्रॉसिंग फिल्म के लिस्ट में पाच्वे स्थान पर है तो दोस्तों इसको लेकर क्या है आपकी राय कमें सेक्शन बताना बिल्गूर भी न भूले और हमारे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें